कि आप लोग आप लोग अच्छी होंगे सुस्थ होंगे मैं भी अच्छी मूं सुमस्थ हूं और बहुत सारे कमेंट्स में पास आ रहे थे कि मैं आप कि आपका रूटीन क्या था और क्या क्या प्रॉब्लम्स आपको भी बहुत सारे सवाल जो है ऐसे आ रहे हैं तो इतना जादा कुछ आडिया नहीं था कि मैं यह सारा कुछ शेयर करूं लेकिन अभी सवाल बहुत जादा है तो मैंने चुता चलो इस पर थोड़ी सी एक वीडि मुझे बिल्कुल भी रूटी नहीं हुई कोई भी मॉर्निंग सीखनेस नहीं हुई जैसे कि सुबह उठो बहुत जादा आलस हो जाता है या स्तरवर पकड़ा रहता है तो ऐसा कुछ मेरे साथ नहीं हुआ था एकदम नॉर्मल जैसे मैं पहले रहती थी सेम वैसे ही मैं थी और बस मुझे ना इसमेल बहुत जादा आती थी लब कुछ भी हो पूरे घर में मुझे पता नहीं क्यों ना बहुत जादा गंदी वाली समेल आती थी लगता था ना पतन क्या है समझी नहीं आता था कि किस चीज़ की समेल है तो मैं बस सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ से पर प्रोटी में बहुत कम खाती थी दही चावल में थोड़ा जादा खाती थी और उसके बाद और मुझे ऐसी कोई प्रवबलम नहीं थी तेन महीं बहुत आराम से मेरे निकल गे बस इसमेल की वज़े से मुझे बहुत जादा प्रॉबलम थी घर में ना मेरे रूम में बीस्तर मुझे गुस्ता बहुत आती थी इस वजह से कि पतनी क्या इसमेल कर रहा तो पहले तो मैं नहीं समयजवाती थी और खाने भी मुझे कोई दिकत थी और मैं सारा कुछ खाती थी मस रोटी मुझे थोड़ा कम पसंते और अभी मैं खाने लगती हूं क्योंकि जरूरी होता है और दूद मुझे अभी भी नहीं अच्छा लगता पहले भी नहीं अच्छा लगता था लेकिन अभी मैं पीती हूँ अगली बार मैं नहीं पीती अभी के टाइम पर मैंने दूद नहीं पिया था बहुत जादा और इस टाइम पर मैं कोशिस करती हूँ एकार दिन छोट जाता है बाकि मैं दूर पीटी रहती हूँ अपना नियम से रेगुलर और बस तो मेरा कुछ तीन महीने ऐसा रहा कोई जादा मुझे प्रॉब्लम ने भी की पेड़त हो रहा या कुछ भी ऐसा कुछ जादा नहीं था तो बस यही थी मेरी जो है पहले तीन महीने की जो है जो भी प्रॉब्लम होती है वह सारा कुछ ज्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं रहती है उस टाइम पर तो बस और मुझे कुछ याद आएगा तो मैं जरूर आप लोग के शाद शेयर करूंगी तो यह मेरी वीडियो आप लोग भी बहुत जारा पानी पीजिए अपना ख्याल रखिए असरस रही है मरत रही है और भी आपके जो भी सवाल हो कमेंट करके जरूर पूछिएगा मैं कोसिस करूंगी बताने की थिंक्स वर वोच्चिंग बाबाय